ये वीडियो उनके लिए है जो बहुत अधिक सोचते हैं। आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपकी सारी तकलीफें दूर हो जाएगी। एक गांव में रहने वाला एक नौजवान लड़का पुरानी बुरी यादों को न भूल पाने और एक ही चीज़ के बारे में बार बार सोचने की आदत से परेशान था। अगर उसे कोई कुछ कह देता या फिर उसके साथ कुछ थोड़ा सा भी गलत हो जाता तो बस उसी घटना के बारे में पूरे दिन सोचता रहता है। वही बात उसके दिमाग में हर समय घूमती रहती है। फिर वह या तो अपने साथ हुई किसी बुरी घटना के लिए अपनी किस्मत और भगवान को कोसता रहता, या फिर अपने मन में उस इंसान से बदला लेने की खाली पुलाव बनाता रहता जिसने उसे कुछ कह दिया था या उसके साथ कुछ गलत किया था। अपने ज़्यादा सोचने की आदत की वजह से न तो लोगों के साथ उसके अच्छे रिश्ते थे और न ही वह किसी काम को अच्छे से कर पाता था। वह हर समय तनाव व मानसिक अशांति की स्थिति में रहता। उसकी ऐसी हालत को देखकर उसके एक मित्र ने उसे सलाह दी कि यहाँ पास के ही एक बौद्ध मठ में एक जिन मस्त रहते हैं, तो उनके पास जाओ, वह तुम्हारी इस मानसिक समस्या का कोई न कोई समाधान अवश्य बता देंगे। वह नौजवान लड़का जिन मास्टर के पास जाता है और अपनी समस्या उन्हें बताता है कि कैसे वह एक ही घटना के बारे में बार बार सोचता रहता है और पुरानी बुरी बातों व यादों को भूल नहीं पाता। लड़के की समस्या सुनने के बाद जिन मास्टर वहां से उठकर मठ के अंदर चले जाते हैं। जिन मास्टर का बिना कुछ उत्तर दिए ये उठकर चले जाना लड़के को कुछ अजीब सा लगता है, लेकिन वह फिर भी वहीं बैठा रहता है। थोड़ी देर बाद वह देखता है कि जिन मास्टर मिट्टी के गिलास में पानी भरकर उसकी तरफ चली आ रही हैं। वो जिन मास्टर लड़के के पास आकर खड़े हो जाते हैं तो लड़का भी उनके सामने खड़ा हो जाता है। जिन मास्टर लड़के से पूछते हैं, बताओ इस ग्लास का वजन कितना होगा? लड़की ने कहा, मैं एकदम सटीक तो नहीं बता सकता हूँ, लेकिन इस ग्लास का वजन बहुत ही कम है। अब जिन मास्टर ने गंभीर होकर कहा, मेरा प्रश्न ये है कि अगर मैं इस ग्लास को थोड़ी देर तक ऐसे ही पकड़कर खड़ा हूँ तो क्या होगा? लड़की ने कहा, कुछ भी नहीं होगा। जिन मास्टर ने फिर पूछा, अगर मैं इस ब्लास्ट को इसी तरह 1 घंटे तक पकड़ कर रखूँ तो क्या होगा? आपके हाथ में दर्द होना शुरू हो जाएगा। लड़की ने कहा। जिन मास्टर ने फिर प्रश्न किया, अगर मैं इस ग्लास को ठीक इसी तरह पूरे दिन पकड़ कर रखूं तब क्या होगा? आपके हाथ में बहुत ही भयंकर दर्द होना शुरू हो जाएगा। आपका हाथ सुन्न भी हो सकता है, आपकी मांसपेशियों में भारी तनाव आ सकता है और यहाँ तक कि आपके हाथ को लकवा मार सकता है। लेकिन गंभीर शब्दों में कहा। जिन मास्टर ने कहा, बहुत बढ़िया, लेकिन क्या इस दौरान ग्लास का वजन बदला? लड़की ने कहा, नहीं, वजन तो नहीं बढ़ा तो भला हाथ में दर्द और मांसपेशियों में तनाव की माया के मास्टर ने पूछा। बहुत समय तक पकड़े रहने के कारण लड़की ने जवाब दिया। जिन मास्टर ने फिर प्रश्न किया, अब इस दर्द से छुटकारा पाने के लिए मैं क्या करूं? लाश को नीचे रख दीजिए। लड़की ने कहा। जिन मास्टर ने कहा, बिल्कुल सही, और जीवन की परेशानियां भी कुछ इसी तरह होती हैं। इन्हें कुछ देर तक अपने दिमाग में रखें और लगेगा कि सब कुछ ठीक है। उनके बारे में ज़्यादा देर तक सोची और आपको पीड़ा होने लग जाएगी, और इन्हीं और भी देर तक अपने दिमाग में रखी के लिए आपको आसान और पागल करने लग जाएंगे और आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे।
जन्माष्टमी लड़के की तरफ इशारा करते हुए कहा, अपने जीवन की पिछली गलतियों और घटनाओं के बारे में सोचना ज़रूरी है, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है उनसे सीखकर आगे बढ़ना। अगर तुम एक ही बात को पकड़कर बैठे रहते हो तो ठीक उस विलास की तरह यह भी तुम्हारे जीवन में दर्द पैदा कर देगा। अगर तुम आज अपने अतीत को लेकर बैठे रहती हो तो यह आज भी तुम्हारे हाथ से निकल जाएगा और फिर तुम भविष्य में इसके लिए पश्चाताप करोगे। तुम अपने अतीत के लिए जैसा इंसान बनना चाहते हो या फिर जिन गलतियों के लिए पश्चाताप कर रहे हो, तो तुम आज से ही वैसा इंसान बनने का प्रयास करो और कोशिश करो कि आजकल वैसे गलतियां ना करो जिसके लिए तुम्हें भविष्य में पछताना पड़े। इसकी चिंता करना बंद करो और अपने आज के कर्मों पर ध्यान दें, क्योंकि चिंता व्यक्ति को उसकी चिता तक ले जाती है। दोस्तों, चिंता करने की आदत को छोड़कर एक खुशहाल जीवन जीने के बारे में सोचें।